नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का Rpsc exams YouTube channel के एक और वीडियो में। साथियों, आज अपन बात करने वाले हैं साइकोलॉजी की टेस्ट सीरीज़ के बारे में, जिसको अपन जल्द ही इस चैनल के ऊपर स्टार्ट करने वाले हैं। देखिए साथियों, आप सभी लोगों को पता है कि साइकोलॉजी का अपना जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो चुका है। पाँच की पाँच यूनिट जो साइकोलॉजी में है वो पाँचों की पाँचों यूनिट आपकी कंप्लीट हो चुकी हैं इस चैनल के ऊपर। सारा मैटर आपको करवा दिया गया है। अब साथियों, किसी भी जैसे साइकोलॉजी जो है, मनोविज्ञान जो है, वो रीट में सबसे महत्वपूर्ण सब्जेक्ट क्यों माना जाता है? क्योंकि जाहिर सी बात है कि साइकोलॉजी में जो अच्छे नंबर बनाएगा, देखिए सब्जेक्ट, जिस सब्जेक्ट के टीचर आप बनना चाहते हैं उस सब्जेक्ट में तो आपको अच्छे नंबर बनाने ही पड़ेंगे, उसके लिए तो जो टीचर बनेगा सबके अच्छे नंबर आएंगे। लेकिन साइकोलॉजी जो होती है रीट के लिए, साइकोलॉजी जो है उसमें जो भी बंदा अच्छे नंबर बनाएगा उसके परसेंटेज जो है वो लगने के बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो इसके लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, तो किसी भी सब्जेक्ट को अच्छे प्रकार से तैयार करने के लिए लगभग दो चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। अगर एक चीज़ अपन देखें तो उसमें क्या है कि अपने को उसका पूरा जो सब्जेक्टिव नॉलेज है वो हो, यानी कि थ्योरी अपने को ध्यान में होनी चाहिए। ठीक है, थ्योरी अगर अपने को पता है पूरा का पूरा तो फिर अपना एक काम तो हो जाता है उस सब्जेक्ट के लिए। जैसे यूनिट टोटल कितनी है आपकी साइकोलॉजी में, पाँच यूनिट हैं जो कि पाँच यूनिट से आपके प्रश्न आते हैं रीट में साइकोलॉजी के लिए। तो अगर पांचों यूनिट की आपकी थ्योरी तैयार है, जो कि हम लोगों ने बिल्कुल तैयार करवा दिया है, पांचों यूनिट्स के आपके अगर नोट्स तैयार हैं, आपने उनको पढ़ लिया है, अगर उनको अच्छे से आपने पढ़ लिया है, तो दूसरी चीज़ आपको क्या करनी चाहिए, टेस्ट आपको ज़रूर देने चाहिए, टेस्ट सीरीज़ आपको ज्वाइन करनी चाहिए। अब इसी टेस्ट सीरीज़ के लिए मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ कि जल्द ही हम जो है टेस्ट सीरीज़ शुरू करेंगे। क्योंकि अपन ने नोट्स सारे बना लिए हैं, सारी की सारी यूनिट्स जो वो पढ़ ली हैं साइकोलॉजी के लिए। तो साथियों, अभी टेस्ट सीरीज़ अपन स्टार्ट करेंगे और टेस्ट सीरीज़ भी किस हिसाब से होंगी, बिल्कुल Reet 2021 में जिस प्रकार से पेपर आएगा उसी हिसाब से जो है वो टेस्ट सीरीज़ आपकी स्टार्ट हम करेंगे। यानी कि 30 प्रश्न होते हैं तो कोशिश करेंगे कि 30 प्रश्न रखें। अगर 30 प्रश्न नहीं रख पाए तो 20 प्रश्न भी अगर रखेंगे तो वो भी पांचों की पांचों यूनिट्स में से लेने की कोशिश करेंगे। यानी एक प्रकार से आपका सारा मैटर एक साथ लेकर के चलेंगे। इसके बाद जो है जैसे ही 10-15 पेपर हो जाएंगे, 20 या 30 पेपर हो जाएंगे, उसके बाद अपन आप अपना टॉपिक वाइज भी जो वो डिस्कस कर लेंगे टेस्ट सीरीज़ को, सारे क्वेश्चंस करेंगे, किसी भी प्रकार का प्रश्न इसमें नहीं रहेगा बाकी। तो ये टेस्ट सीरीज ज़रूर ज्वाइन ज्वाइन करें साइकोलॉजी के लिए और आपको इसका बेनिफिट साथियों बहुत ज़्यादा होगा।
तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और उन लोगों को भी प्रोत्साहित करें कि वो भी टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करें, क्योंकि टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करने से अपने को पता चलता है कि अपन जो है अपनी तैयारी जो है वो किस स्तर पर पहुंची है, तैयारी में अपने को और क्या सुधार करना चाहिए, तो काफ़ी हेल्प मिलती है। और मेरे हिसाब से साथियों आपको क्या करना चाहिए कि जैसे मान लीजिए मैं तीस प्रश्न का पेपर लेकर के आता हूँ तो आपको ये मानना है कि आप एग्ज़ाम में ही बैठे हो। इसके बाद आप जो है जैसे ही पहला प्रश्न आया आप जवाब देंगे, दूसरा आया आप जवाब देंगे, इसके बाद जैसे ही तीस प्रश्न पूरे होते हैं तो तीस में से आपके कितने सही हुए ये आप जो है वो कमेंट करके भी बताएं, ताकि और लोग और लोगों के भी कमेंट आएंगे तो आप जो है उसमें क्या कर पाओगे, तुलना कर पाओगे कि आप कहाँ हो और और लोग कहाँ पहुँच चुके हैं। तो इससे कंपैरिजन हो पाएगा और इससे आपका कॉन्फिडेंस भी बहुत अच्छा बन जाता है। ठीक है साथियों, तो ज़रूर ज्वाइन करें टेस्ट सीरीज़ को। हो सकता है मैं लाइव आपको टेस्ट सीरीज़ करवाऊँ, अगर लाइव इंटरनेट प्रॉब्लम होती है तो लाइव अगर नहीं कर पाऊँ करवा पाऊँ तो आपको और वैसे भी बिना लाइव आए वीडियो अपलोड करके भी जो है वो टेस्ट सीरीज़ करवाएंगे। ठीक है साथियों, तो जल्द ही स्टार्ट करेंगे टेस्ट सीरीज़ को साइकोलॉजी के लिए, और अदर सब्जेक्ट के लिए अगर अपन बात करें तो वो भी स्टार्ट कर देंगे, लेकिन एक बार साइकोलॉजी के लिए रिस्पॉन्स देखेंगे कि अच्छा रिस्पॉन्स अगर ऑडियंस का आता है, आप लोगों का अच्छा सहयोग रहता है, तो अदर सब्जेक्ट की टेस्ट सीरीज़ स्टार्ट करने में भी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो उम्मीद है आप सब लोग जो है सहयोग करेंगे इसमें, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है टेस्ट सीरीज़ के लिए हमसे जुड़ें, और तैयारी को एक नई ऊंचाई देने के लिए जो वो टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो इसके लिए जो है आपको टेस्ट सीरीज़ ज़रूर ज्वाइन करनी चाहिए। जल्द ही आपका एग्ज़ाम भी जो है उसके लिए डेट घोषित हो सकती है, क्योंकि सबसे बड़ी बात यही है कि जो चुनाव हैं उनके नतीजे प्रधान उप प्रधान वगैरह के आ चुके हैं लगभग, और एक दो दिन में जो है आचार संहिता हट जाएगी। उसके बाद जो आपकी जो वैकेंसी के लिए notification जारी होता है, विज्ञप्ति जारी होती है, उसके ऊपर बात शुरू हो जाएगी। तो विज्ञप्ति जल्द ही इसी महीने में जारी हो जाएगी और एग्ज़ाम की डेट्स भी आपको पता चल जाएंगी। तो ज़रूर से ज़रूर जो है वो टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें, और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और क्वेश्चंस जो है वो राजस्थान में जितने भी एग्ज़ाम पहले हुए हैं उनमें से जितने भी प्रश्न आए हुए हैं सबको अपन करेंगे, नए क्वेश्चंस भी करेंगे, तो एक भी प्रश्न साइकोलॉजी के लिए नहीं रहेगा। और साइकोलॉजी के लिए मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट सीरीज़ जो है वो यूट्यूब पे फ्री में अवेलेबल है, ऐसी सीरीज़ आपको साबित होगी। ठीक है साथियों, उम्मीद है सभी को बातें अच्छे से समझ आई होंगी और आप सब लोग जो है सीरीज़ को ज़रूर ज्वाइन करेंगे। मिलेंगे साथियों अपन अगले वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।